हेलो गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे जुलाई 2020 के जो स्टूडेंट हैं जिनको फर्स्ट ईयर में प्रमोट किया गया था, उनके प्रमोशन के मार्क्स को कब ऐड किया जाएगा और कैसे ऐड किया जाएगा, और आपको जो प्रमोट किया गया है सेकंड ईयर में और आपको फर्स्ट ईयर के मार्क्स कैसे दिए जाएंगे, फर्स्ट ईयर में आपको कितना नंबर मिलेगा, आपको कैसे नंबर मिलेगा, इस सभी चीज़ों के बारे में मैं इसी वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, इसलिए इस पूरी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। मैंने एक स्टूडेंट का इनरोलमेंट नंबर लॉगिन कर लिया है। जैसा आप सभी लोग देख रहे होंगे कि जुलाई 2020 में इनका एडमिशन हुआ है फर्स्ट ईयर में, ठीक है। फर्स्ट ईयर के सब्जेक्ट कौन से हैं? ये ऊपर वाले सारे, ठीक है, ये ऊपर वाले जितने भी सब्जेक्ट हैं, ये सब्जेक्ट जो यहाँ पर लिखे गए हैं, इस BPSC 131, BHIC 132, B, BHIC 131, BHDLA 133, BHDLA 135, ये सारे फर्स्ट ईयर के सब्जेक्ट हैं और इसमें इनको प्रमोट किया गया है। और प्रमोशन में बोला गया था कि आपके जो सेकंड ईयर के सब्जेक्ट होंगे, ठीक है, सेकंड ईयर के इनके कौन से सब्जेक्ट हैं, ये रहे सेकंड ईयर के सब्जेक्ट जिनको इन्होंने जुलाई 2021 में रजिस्ट्रेशन करा था। सेकंड ईयर के सब्जेक्ट ए हैं, ठीक है, ठीक है। सेकंड ईयर के सब्जेक्ट में बोला गया था कि जब आपका सेकंड ईयर के सब्जेक्ट का रिजल्ट आएगा और आप सभी सेकंड ईयर के सब्जेक्ट में पास हो जाएंगे तब हम आपको फर्स्ट ईयर के मार्क्स को आपको मिल जाएगा। तो यानी कहने का मतलब क्या है कि आपके जो सेकंड ईयर के सब्जेक्ट हैं इसको सभी सब्जेक्ट सेकंड ईयर में कितने हैं, 8 सब्जेक्ट हैं, आठों के आठों सब्जेक्ट को क्या करना है, आपको पास करना है। जब आप सेकंड ईयर के आठों के आठ सब्जेक्ट में क्या हो जाएंगे, पास हो जाएंगे, तो आपको फर्स्ट ईयर के नंबर मिल जाएगा और ये आपको ग्रेड कार्ड में मिल जाएगा, ठीक है। ये ऐसा बोला गया है कि आपको फर्स्ट ईयर के मार्क्स उसी के आधार पे आपको दे दिया जाएगा। जैसा कि आप सबको पता होगा कि जो सेकंड ईयर का एग्जाम है आप सभी लोगों का जुलाई 2020 के जो स्टूडेंट हैं उनका जो सेकंड ईयर का एग्जाम हुआ 5 तारीख से, अभी 5 तारीख को जो गए 5 सितंबर को आपका एग्जाम खत्म हुआ, 22 जुलाई से 5 सितंबर तक चला है। तो इस स्टूडेंट का क्या है, रिजल्ट आ भी रहा है, ठीक है। मैंने इस स्टूडेंट के ग्रेड कार्ड को भी ओपन कर लिया है और आप देख सकते हैं इनका जो ग्रेड कार्ड होगा, ठीक है, मैंने ग्रेड कार्ड को इनका ओपन किया और आप देख सकते हैं इनके जो सेकंड ईयर के सब्जेक्ट हैं, ठीक है, सेकंड ईयर का इनका कितना रिजल्ट आया उसको हम देखते हैं। आप सभी को अपना ग्रेड कार्ड ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। ग्रेड कार्ड में अगर ग्रेड कार्ड में इनका देखता हूं तो सेकंड ईयर का इनका जो सब्जेक्ट है, देखिए BHDLA 137 में 57 नंबर हैं, BHIC 133 second year का सब्जेक्ट है, 67 मार्क्स हैं, BHIC 133 इसमें 62 मार्क्स हैं, और बीपीएससी 133 में इनके 70 यानी 70 नंबर हैं। तो टोटल अभी तक इनके चार सब्जेक्ट का रिजल्ट आया है, ठीक है। इन्होंने आठ सब्जेक्ट का एग्जाम दिया, आप सबने भी आठ सब्जेक्ट का एग्जाम दिया होगा। अभी किसी स्टूडेंट का एक सब्जेक्ट का, किसी का दो का, किसी के चार का, किसी के छह सब्जेक्ट का रिजल्ट अभी आया है। अभी के आठों के आठों सब्जेक्ट का अभी बहुत सारे बच्चों का नहीं आया है, किसी किसी का शायद आ भी गया होगा, ऐसा है। तो आप सभी को पता होगा कि बोला गया है कि जब आपके सेकंड ईयर के सभी सब्जेक्ट का रिजल्ट आ जाएगा, तो इनका देख लीजिए, मैं आपको फर्स्ट ईयर में मार्क्स कैसे मिलेगा वो मैं अभी जोड़ करके कैलकुलेट करके बताता हूं। तो देखो इनको फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर के इनके जो सब्जेक्ट हैं, फर्स्ट ईयर में इनको नंबर कैसे मिलेगा वो बताऊंगा। देखो B H D L A one thirty seven में याद रखना सत्तावन नंबर है, B H I C one three three में सिक्सटी सेवन है, B H I C one three. तो मैं क्या करूंगा, इन चारों सब्जेक्ट के जो इनके मार्क्स हैं इनको मैं क्या कर लेता हूं, इनको लिख लिया हूं, ठीक है। देखिएगा मैंने क्या किया, मैंने यहां लिख लिया, ये क्या लिखा है इग्नू, और आपको एग्जाम्पल के तौर से मैं यहां का समझाऊंगा कि आपको फर्स्ट ईयर में मार्क्स कैसे मिलेगा। तो आपके जो सेकंड ईयर का एग्जाम दिया है उनके हम रिजल्ट की बात करते हैं। जैसे आप सभी ने भी एग्जाम दिया होगा, ठीक है, आपका आठ सब्जेक्ट है, ठीक है। बीएजी सेकंड ईयर के अकॉर्डिंग देखेंगे, सेकंड ईयर के अकॉर्डिंग फर्स्ट ईयर का नंबर मिलेगा। तो फर्स्ट ईयर में आपको नंबर कैसे मिलेगा, तो सेकंड ईयर के मैंने यहां पर सब्जेक्ट लिखे और फिर इनके लिखे मार्क्स। आप भी सभी लोग क्या करना, ग्रेड कार्ड में जो नंबर रहेगा उसी के अकॉर्डिंग लिखना है, ठीक है। तो जैसे आपने देखा होगा B H D L A one thirty seven में इनके सत्तावन नंबर हैं, B H I C one three three में इनके सिक्सटी सेवन मार्क्स थे, B H I C one three three में इनके सिक्सटी टू मार्क्स थे, B P S C one three three में इनके सत्तर नंबर थे। चार का रिजल्ट आया है, ठीक है। उसके बाद क्या है, अभी चार सब्जेक्ट का इनका रिजल्ट आया नहीं, टोटल आठ सब्जेक्ट हैं। तो देखो अब बाकी जो चार के सब्जेक्ट का रिजल्ट नहीं है उसके मैं एग्जाम्पल के तौर से समझा रहा, उदाहरण दे रहा हूं। जैसे इनका एक सब्जेक्ट है B N S one eighty four है, ठीक है, एक पचास नंबर का पेपर होता है और पचास में से मान लो इनके तीस नंबर आ जाते हैं, पचास नंबर का पेपर था और इनके तीस आ जाते हैं, तो ग्रेड कार्ड में दुगना शो होता, साठ नंबर शो करेगा। तो आप देख सकते हैं साठ मैंने लिख दिया। फिर B E G S one eighty three, इसका भी पचास नंबर का पेपर होता है और मान लो इनके इसमें पचास में से इकतीस मार्क्स आते हैं। एग्जाम्पल ही बता, उदाहरण दे रहा हूं, इनको मैंने लिख दिया सिक्सटी टू क्योंकि इकतीस का बासठ हो जाएगा, ठीक है। फिर मैंने क्या लिखा है, B G L A one thirty eight इनका सब्जेक्ट है, तो मैंने इनसे बात किया था, इन्होंने बोला था लगभग मेरे पैंसठ वैसठ नंबर आ गए, तो मैंने सिक्सटी फाइव लिख दिया। फिर B P S C one thirty four example ही मैंने लिया, उदाहरण ले रहा हूं, तो इसमें लिया देखो B P S C one thirty four में इनके सेवनटीन मार्क्स मैंने लिख दिए, ठीक है। देखो चार सब्जेक्ट का रिजल्ट आया इस स्टूडेंट का, चार सब्जेक्ट का मैंने एग्जाम्पल लिया, अभी इनके चार सब्जेक्ट का रिजल्ट आएगा। तो आप सभी लोगों का जब सभी सब्जेक्ट का रिजल्ट आएगा तो सेकंड ईयर वाले जितने सब्जेक्ट होंगे, आठों के आठों हैं, आठों के आठों को ऐसे लिख देना है और फिर उसको हमें क्या करना है, उसको जोड़ना है, ठीक है। हमें क्या करना है, जोड़ना है। जैसे सत्तावन है, सिक्सटी सेवन है, सिक्सटी टू है, सेवेंटी है, सिक्सटी ग्रेड कार्ड में जो रहेगा, ठीक है, ग्रेड कार्ड में सभी मार्क्स को हमें क्या कर लेना है, लिख लेना है ऐसे, और फिर उनको हमें प्लस करना है, हमें प्लस करना है, इनको जोड़ लेना है, ठीक है, इनको प्लस करना। जब मैंने इनको जोड़ा तो इनको कितने मार्क्स आए, इनका फाइव वन थ्री यानी पांच सौ तेरह नंबर बना। आपके सेकंड ईयर के जितने सब्जेक्ट हैं भैया सबको जोड़ लो, और सबको जब जोड़ लिया तो इनको पांच सौ तेरह आया। फिर पांच सौ तेरह को क्या करना है, भाग देना है। भाग कितने से देना है, आठ से देना है, ठीक है। यह मैंने भाग का निशान बना रखा है, इसे भाग देना है, ठीक है। जब इनको भाग कितने, आठ सब्जेक्ट है, आठ से भाग देना है, ठीक है। पांच सौ तेरह आया, पांच सौ तेरह को मैंने आठ से भाग दिया तो इनका कितना आ रहा है यहां पर देख सकते हैं, यहां आठ से भाग देना है, ठीक है, यहां पर आठ से भाग दिया है। और जब मैंने आठ से भाग दिया पांच सौ तेरह को, आपका भी जितने सब्जेक्ट, आठों सब्जेक्ट का नंबर लिखना, ग्रेड कार्ड से उठा लेना, लिख लेना और फिर उसको जोड़ लेना, फिर उसको आठ से भाग देना, तो इनका कितना नंबर आ रहा है, sixty four point one two four five. देखो पॉइंट फाइव के बाद अगर पॉइंट के बाद अगर फाइव रहेगा तो अगला नंबर लिखा जाएगा। तो इनके फर्स्ट ईयर के जितने सब्जेक्ट होंगे, इनको अगर एग्जाम्पल तौर पे अगर इनके ऐसे ही मार्क्स आते हैं तो इनको फर्स्ट ईयर में कितना नंबर मिलेगा, सिक्सटी फोर मार्क्स मिलेंगे। फर्स्ट ईयर के जितने सब्जेक्ट हैं, जितने भी सब्जेक्ट होंगे, ठीक है, तो इनका चौंसठ नंबर बन रहा है, ठीक है, ठीक है। तो यहां पर इनके जो फर्स्ट ईयर के सब्जेक्ट होंगे, सेकंड ईयर के सब्जेक्ट में मैंने सारे नंबर आपको जोड़ के दिखाया, सेकंड ईयर का इनका मानो उनका रिजल्ट आ गया, ग्रेड कार्ड के अकॉर्डिंग इन्होंने सभी जोड़ लिया। तो फर्स्ट ईयर के जो इनके सब्जेक्ट होंगे, फर्स्ट ईयर में सभी इनको कितना कितना नंबर मिलेगा, सभी सब्जेक्ट में आठों के आठों सब्जेक्ट में sixty four, sixty four, sixty four, sixty, चौंसठ चौंसठ नंबर इनको सभी सब्जेक्ट में मिल जाएगा। अगर आपका भी रिजल्ट आएगा तो आप भी अपना जोड़ लेना और आपका कितना नंबर बनता है इस हिसाब से आप अपना जोड़ सकते हो कि आपको कैसे मिलेगा। तो कैसे नंबर मिलता है, चलो मैं एक स्टूडेंट का एग्जांपल दिखाता हूं। उसका ग्रेड कार्ड में पूरा कंप्लीट हो गया है और उसको मार्क्स मिल गए हैं, तो उसका अभी मैं दिखाऊंगा कैसे मिलता है, देखिएगा। ग्रेड कार्ड में देखो, इनको ग्रेड कार्ड में इनके मार्क्स को अपडेट कर दिया गया। देखिए इनका, देखिए इनका भी देखिए ग्रेड कार्ड में देखो इनका सेकंड ईयर का जो सब्जेक्ट है, देखो सेकंड ईयर के इनके जितने भी सब्जेक्ट हैं, देखो B N S one eighty three, B N S one eighty four, ये सेकंड ईयर का दो सब्जेक्ट है, ठीक है। और आप देखो इसका दोनों इसी का नंबर जोड़ा गया है। फिर B H D L A one thirty seven, B H D L A one thirty, ये सेकंड ईयर का सब्जेक्ट है, ठीक है, जो जो सेकंड ईयर का चार हो गया। फिर इनका देखोगे B H I C one three three और B H I C one three four second year का सब्जेक्ट है। फिर उसके बाद देखोगे इनका जो सेकंड ईयर का सब्जेक्ट है B P S C one three three और B P S C one three four. तो इनका जितना सेकंड ईयर का आठ का सब्जेक्ट था सभी का जैसे इनको जोड़ा गया है। और आप देखो जब आठ जितना सब्जेक्ट था सेकंड ईयर का सभी को जोड़ा और आठ से क्या किया, भाग दिया, और आठ से भाग देने के बाद इनका कितना बन रहा था, सत्तावन सत्तावन पॉइंट कुछ बना है, फिफ्टी सेवन पॉइंट बना। तो आप देख रहे होगे इनके फर्स्ट ईयर के जितने सब्जेक्ट हैं, आप देखो फर्स्ट ईयर का सब्जेक्ट है 57 मार्क्स मिल गया फर्स्ट ईयर का, 57, 57, 57। देखो फर्स्ट ईयर के जितने सब्जेक्ट होंगे उसमें देखो इनको 57, 57, 57, 57। उसी प्रकार से जैसे इस स्टूडेंट को जोड़ा था उस स्टूडेंट में चौंसठ चौंसठ नंबर फर्स्ट ईयर के सभी सब्जेक्ट में आपको मिल जाएगा। तो आप देख रहे हैं ना, इसी प्रकार से आपका भी जो ग्रेड कार्ड होगा, ठीक है, सेकंड ईयर में जितना रिजल्ट आएगा उसको जोड़ लीजिएगा, वही नंबर आपके फर्स्ट ईयर में सभी सब्जेक्ट में आपको मिल जाएगा। तो आप सभी ने जो अपने एग्जाम दिए हैं, जब आपके सेकंड ईयर के, जब आपके सेकंड ईयर के सारा रिजल्ट आ जाएगा और उसके बाद क्या होगा, आपके प्रमोशन के मार्क्स को ऐड कर दिया जाएगा। ठीक है, आपका प्रमोशन मार्क्स ऐड हो जाएगा और आप जोड़ भी सकते हैं कि आपको प्रमोशन में कितना नंबर। कई बार कैसे ये भी होता है, कैसे कई बार कैलकुलेशन इग्नू की तरफ से गलत हो जाती है। कैलकुलेशन मतलब वो जोड़ने में भैया गलती कर देते हैं। तो आप सब लोग अपना जोड़ लेना। अगर आपको लगेगा कि मेरे को ज़्यादा नंबर मिलना चाहिए था, इग्नू वाला मुझे प्रमोशन का नंबर कम दे रहा, इसलिए मैं, इसीलिए मैं आपको समझा रहा हूँ कि आप सेकंड ईयर का जितना सब्जेक्ट होगा ग्रेड कार्ड में जाना, इसे ग्रेड कार्ड खोलना और आठों को लिखना, आठों को जोड़ना, आठ से भाग दे देना और जितना आएगा, मान लो कि किसी का आ गया, अ, सिक्सटी, अ, सिक्सटी फाइव पॉइंट फाइव आ गया, एग्जाम्पल बता रहा हूं, पैंसठ दशमलव पांच आ गया, वन टू थ्री, तो आपका सिक्सटी सिक्स नंबर काउंट होगा। तो आप ऐसे अपने मार्क्स को ऐड कर सकते हैं। अभी भी आपको कोई सवाल है, देखो आपने एग्जाम दिया है, एग्जाम में जब आपका सेकंड ईयर में सभी सब्जेक्ट में पास होना जरूरी है, आठों के आठों सब्जेक्ट में जब पास हो जाओगे तो आपके फर्स्ट ईयर का नंबर दे दिया जाएगा। और जब आपका फर्स्ट ईयर का प्रमोशन का मार्क्स उठेगा तो भी मैं आपको वीडियो बना करके जरूर बता दूंगा, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अगर अब भी आपका कोई सवाल है तो आप मेरे से जरूर पूछ सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसे लगा मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि प्रमोशन के मार्क्स जैसे ऐड होगा मैं आपको वीडियो बना करके जरूर बताऊंगा। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।